नमस्कार, din bhar ki badi खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं परवीन शेख। इस बुलेटिन में आज बात होगी योगी सरकार पर लगे नए आरोपों की, उत्तराखंड बीजेपी में छिड़े घमासान की, जानेंगे सीएम पद की शपथ लेते ही क्यों विवादों में घिरे भगवंत मान, द कश्मीर फाइल्स का क्या है बीजेपी कनेक्शन, बात करेंगे हिजाब विवाद पर बीजेपी नेताओं के बेतुके बयान की, बिहार में तेजस्वी यादव की बढ़ती ताकत की, और बुलेटिन के आखिर में बात एक विशेष समुदाय को निशाने पर लेते हुए छात्रों के लिए योगी सरकार के फरमान की। लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। मणिपुर में सीएम पद से कट सकता है एन बीरेन सिंह का पत्ता, थोंगम विश्वजीत सिंह के नाम की हो रही है चर्चा, कुछ ही दिनों में बीजेपी आलाकमान सुनाएगी फैसला। गुजरात विधानसभा चुनाव से पहले प्रदेश में नई शिक्षा नीति का ऐलान, अब स्कूलों में छात्रों को पढ़ाई जाएगी भागवत गीता। चुनाव आयोग और आम आदमी पार्टी में तनातनी, एमसीडी चुनाव अभी कराने पर अड़ी आप, कहा तय वक्त पर हो Election, एमसीडी चुनावों के लिए आपने सुप्रीम कोर्ट का खटखटाया दरवाजा। तेजी के साथ बंद हुआ शेयर बाजार, सेंसेक्स एक हजार सैंतालीस अंक की उछाल के साथ सत्तावन हजार आठ सौ तिरसठ पर हुआ बंद, निफ्टी 311 अंक की उछाल के साथ सत्रह हजार दो सौ सत्तासी पर हुआ बंद। सुर्खियों के बाद बात आज की सबसे बड़ी खबर की। यूपी चुनावों में भले ही सत्ता बीजेपी के हाथों में चली गई है, लेकिन इन चुनावों में बीजेपी कमजोर और समाजवादी पार्टी मजबूत हुई है, जिसको लेकर akhilesh yadav ने जनता को धन्यवाद भी कहा था। लेकिन सपा की मजबूती से टक्कर देने के बाद यूपी में भी बीजेपी को मिली जीत सवालों के घेरे में है और विपक्ष लगातार बीजेपी पर धांधली का आरोप लगा रहा है। उसी कड़ी में अब akhilesh yadav ने बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाते हुए पार्टी को बेईमान करार दिया है।
चुनाव के दौरान अक्सर शिकायत मिलती है कि प्रत्याशी वोट के लिए लोगों को प्रलोभन दे रहे हैं, पैसा और दूसरी चीजों को बांटा जा रहा है। पैसे के बंटवारे का ये खेल इस बार यूपी में भी खेला गया और आरोप लगे हैं बीजेपी पर। बाराबंकी की कुर्सी विधानसभा सीट पर समर्थकों के बीच पहुँचे अखिलेश ने बीजेपी पर बेईमानी से जीत हासिल करने का आरोप लगाते हुए कहा कि बीजेपी ने पैसा भी बांटा, पैसा बांटा गांव-गांव में, कितना पैसा बांटा हमें तो बता दो, हम जानेंगे नहीं लखनऊ में। इस सवाल के जवाब में सपा समर्थकों ने akhilesh yadav से कहा कि बीजेपी वालों ने बेईमानी की, हमने आपको वोट दिया था, लेकिन जीत बीजेपी गई। ईवीएम में घोटाला जरूर हुआ है। ईवीएम के मुद्दे पर अपने कार्यकर्ताओं से बात करते हुए अखिलेश ने कहा कि बेईमानी हो गई, एक नहीं दो नहीं, लखनऊ के साथ साथ कई जगहों पर बीजेपी ने बेईमानी की है। इससे पहले भी akhilesh yadav ने बीजेपी पर वार करते हुए ईवीएम में धांधली का आरोप लगाया था और सिर्फ अखिलेश ही नहीं बल्कि कई विपक्षी नेता इस बात पर मोहर लगा रहे हैं। ईवीएम में धांधली को लेकर कुछ ऑडियो और वीडियो खूब वायरल हो रहे हैं, लेकिन इन सभी आरोपों में कितनी सच्चाई है और बीजेपी ने कितनी बेईमानी की है और कितनी नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन विपक्ष खामोश रहने को तैयार नहीं दिख रहा है।
akhilesh yadav ने बीजेपी पर आरोप लगाया है कि पार्टी बेईमानी से सत्ता में आई है, लेकिन बीजेपी के लिए भी आगे की राह आसान नहीं है। यूपी ही नहीं, उत्तराखंड में भी बीजेपी मुश्किल में नजर आ रही है। पार्टी चुनाव जीतने के बाद भी ये तय नहीं कर पा रही है कि किसके हाथ में दी जाए उत्तराखंड की कमान।
देश में पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव के परिणाम एक साथ घोषित हुए थे, जिनमें से गोवा, पंजाब, मणिपुर और उत्तर प्रदेश में तो सीएम का चेहरा साफ है, लेकिन उत्तराखंड में अब भी सस्पेंस बरकरार है। इसीलिए ये सवाल बार-बार उठ रहा है कि किसके हाथ में होगी पहाड़ी राज्य की कमान, आखिर किसकी होगी ताजपोशी, कब मिलेगा उत्तराखंड को नया सीएम, क्या धामी बनेंगे सुल्तान या फिर नए नेता को मिलेगी जिम्मेदारी। इन सवालों के बीच कई नामों की चर्चा तेज है। कहा जा रहा है कि एक बार फिर धामी को राज्य की कमान मिल सकती है। इस चर्चा के बीच एक नया नाम निकलकर सामने आ रहा है और वो नाम है कालाढूंगी के विधायक वंशीधर भगत का। दरअसल बीजेपी नेतृत्व ने अचानक वंशीधर भगत को दिल्ली बुला लिया है। उनके दिल्ली रवाना होने से ही सियासी हलकों में अटकलों का दौर शुरू हो गया है। सियासी गलियारे में वरिष्ठ विधायक को सीएम बनाए जाने की बात चल रही है। अब अचानक भगत को दिल्ली बुलाए जाने से इसे और बल मिल रहा है। उनके प्रोटेम स्पीकर बनने के बाद से ही उनके कद को लेकर तमाम तरह की सियासी चर्चाएं शुरू होने लगी थी। इस समय होली के चलते विधानमंडल की बैठक नहीं हो सकी। ज्यादातर विधायक अपने क्षेत्रों में होली मनाने निकल गए हैं। कालाढूंगी विधायक वंशीधर भगत भी प्रोटेम स्पीकर बनने के बाद अपने क्षेत्र में आ गए थे, लेकिन उन्हें अचानक दिल्ली बुला लिया गया है, जबकि वो अपने क्षेत्र में होली आयोजनों में व्यस्त थे। लेकिन भगत शाम चार बजे दिल्ली के लिए रवाना हो गए। जैसे ही वो दिल्ली रवाना हुए, प्रदेश भर के सियासी हलकों में अटकलों का बाजार गर्म हो गया। चर्चा उनके सीएम बनाए जाने को लेकर भी उठने लगी है। जब इस बारे में भगत से बात की तो उन्होंने दिल्ली जाने की बात स्वीकार की, लेकिन इसका कारण निजी काम बताया। अब भले ही वो दिल्ली दौरे को निजी काम बता रहे हों, लेकिन दिल्ली दौरे ने सीएम की रेस में उनके नाम को आगे कर दिया है। अब देखना होगा कि क्या पार्टी उनके नाम पर मुहर लगाएगी या नहीं, और क्या पुष्कर सिंह धामी वंशीधर भगत के आगे शांत बैठेंगे। पार्टी में सीएम की कुर्सी को लेकर जो घमासान मचेगा, उससे बीजेपी कैसे निपटेगी, ये देखना भी दिलचस्प होगा।
यूपी की तरह उत्तराखंड में भी बीजेपी को बड़ा नुकसान हुआ है, लेकिन फिर भी सत्ता में आ गई। लेकिन अब मुश्किल है सीएम किसे बनाया जाए। बीजेपी जहाँ जीती वहाँ अभी तक सीएम का चुनाव नहीं हो पा रहा है, तो दूसरी ओर जिस राज्य में बीजेपी को हार मिली है वहाँ नए सीएम का शपथ ग्रहण भी हो गया और नए सीएम ने कार्यभार भी संभाल लिया है, लेकिन विवाद यहाँ भी शुरू हो गया है। तो क्या है पूरा मामला, देखते हैं ये रिपोर्ट।
पंजाब में जबरदस्त जीत के साथ आम आदमी पार्टी सत्ता पर काबिज हो चुकी है। आप विधायक भगवंत मान पंजाब के सीएम बन चुके हैं, लेकिन सीएम पद की शपथ लेने के दूसरे दिन ही मान विवादों में घिर गए हैं। पंजाब में मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस और बीजेपी ने मान के फैसले पर सवाल उठा दिए हैं। दरअसल भगवंत मान ने सीएम बनने के साथ ही ये आदेश जारी कर दिया कि सरकारी कार्यालयों में बाबा साहब अंबेडकर और शहीद भगत सिंह के फोटो को छोड़कर किसी और का फोटो नहीं लगाया जाए।
मान के आदेश पर सबसे पहला अमल मुख्यमंत्री कार्यालय में ही हुआ और सीएम ऑफिस में सभी फोटो हटाकर भगत सिंह और डॉक्टर अंबेडकर के फोटो को लगा दिया गया। सीएम के आदेश पर अब विपक्षी दलों ने सवाल खड़े कर दिए हैं। कांग्रेस ने महात्मा गांधी के फोटो को सीएम ऑफिस के साथ ही पंजाब में सभी सरकारी कार्यालय से हटाने पर आपत्ति जताई है। कांग्रेस नेता श्रीनिवास बीवी ने मान के फोटो के साथ ट्वीट किया, छोटे संघियों के नए पंजाब में अब बापू की कोई जगह नहीं। सोशल मीडिया पर भी लोग महात्मा गांधी की तस्वीर पर आपके ऐतराज को लेकर सवाल उठा रहे हैं। अब इसी बीच तस्वीर के विवाद में बीजेपी भी कूद पड़ी है। बीजेपी ने महाराजा रणजीत सिंह का फोटो हटाने पर सवाल उठाए हैं। पंजाब बीजेपी महासचिव सुभाष शर्मा, कैप्टन अमरिंदर और प्रकाश बादल के सीएम रहते हुए लिए गए फोटो के साथ ट्वीट किया। भगवंत मान के सीएमओ दफ्तर में शहीद भगत सिंह और बाबा साहेब का चित्र लगाना बहुत प्रशंसनीय है, लेकिन शेरे पंजाब महाराजा रणजीत सिंह का चित्र हटाकर न सिर्फ आपने इस महान शख्सियत का बल्कि पूरे पंजाब का अपमान किया है। तुरंत माफी मांगिए और पूरे सम्मान के साथ चित्र वापस लगाइए।
पंजाब के सीएम भगवंत मान कुर्सी संभालते ही विवादों में घिर गए हैं। बीजेपी, अकाली दल, कांग्रेस सभी उन्हें घेरने में जुट गए हैं। फोटो को लेकर पंजाब में विवाद चल रहा है तो एक फिल्म ने पूरे देश में विवाद खड़ा कर दिया है, लेकिन अब इस फिल्म के बीजेपी से कनेक्शन जुड़ते दिख रहे हैं। तो आखिर क्या है मामला, आइए देखते हैं इस रिपोर्ट में।
फिल्म द कश्मीर फाइल्स विवादों की फिल्म बन गई है, जिसने देश को दो हिस्सों में बांट दिया है। एक धड़ा वो है जो फिल्म का समर्थन कर रहा है, तो दूसरा धड़ा फिल्म को तथ्यों और तर्कों के आधार पर तौल रहा है। लेकिन बीजेपी इस फिल्म के सहारे अपनी राजनीति चमकाने में जुटी हुई है। निशाने पर जम्मू कश्मीर की सत्ता है। जी हाँ, जम्मू कश्मीर में कभी भी विधानसभा चुनावों का ऐलान हो सकता है। जम्मू कश्मीर में विधानसभा सीटों का पुनर्गठन करने के लिए गठित परिसीमन आयोग ने अपने प्रस्तावों को अंतिम रूप दे दिया है और लोगों से अपनी आपत्ति या सुझाव 21 मार्च की शाम 5 बजे तक देने को कहा है। द कश्मीर फाइल्स की रिलीज और परिसीमन आयोग की इस रिपोर्ट की टाइमिंग को लेकर सवाल होना लाजमी है। न्यायमूर्ति रंजना प्रकाश देसाई की अध्यक्षता वाले परिसीमन आयोग में मुख्य चुनाव आयुक्त सुशील चंद्रा और राज्य चुनाव आयुक्त के के शर्मा शामिल हैं। जम्मू एवं कश्मीर संसदीय क्षेत्रों में सांसद नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदस्य फारूक अब्दुल्ला, हसनैन मसूदी और अकबर लोन परिसीमन प्रक्रिया पर पहले ही सवाल उठा चुके हैं। आयोग ने जो रिपोर्ट तैयार की है उसमें कश्मीर विधानसभा 90 सदस्यीय होगी, जिसमें से 7 सीटें अनुसूचित जाति और 9 सीटें अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित होंगी। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में लोकसभा की कुल 5 सीटें ही रहेंगी। पहले मसौदे में जम्मू प्रांत में 6 नई विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र और कश्मीर डिवीजन में एक सीट जोड़ने के लिए परिसीमन आयोग के सुझाव ने क्षेत्र के राजनीतिक दलों में हलचल पैदा कर दी थी, जिसने मसौदे को पक्षपातपूर्ण और मानने से इनकार कर दिया था। नेशनल कॉन्फ्रेंस और पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के कार्यकर्ताओं ने परिसीमन आयोग के प्रस्ताव के खिलाफ कश्मीर में प्रदर्शन भी किए। उनका आरोप था कि इस प्रस्ताव को अगले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को सत्ता में लाने के लिए बनाया गया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने जनवरी में ही कहा था कि परिसीमन प्रक्रिया पूरी होने के बाद जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव कराए जाएँगे। उम्मीद है कि रिपोर्ट पर मोहर लगने के बाद चुनावों का भी ऐलान हो जाएगा।
ऐसे में द कश्मीर फाइल्स के सहारे बीजेपी खुद को जम्मू में मजबूत करने की कोशिश में जुट गई है।
फिल्म में कश्मीरी पंडितों की हकीकत दिखाई या बीजेपी के लिए चुनावी मैदान तैयार किया। बीजेपी नेताओं के फिल्म को लेकर किए जा रहे प्रचार से सवाल तो उठने लाजमी है। वैसे विपक्ष तो हमेशा ही बीजेपी की नीयत में खोट के आरोप लगाता रहा है और बीजेपी नेताओं के बयान उनके आरोपों पर मोहर भी लगाते हैं। अब हिजाब विवाद पर भी बीजेपी नेता ने बेतुका बयान दे दिया है। पाँच राज्यों में विधानसभा चुनावों के वक्त कर्नाटक के उडुपी कॉलेज से हिजाब पर एक विवाद शुरू हुआ, जो देखते ही देखते पूरे देश में आग की तरह फैल गया। इस विवाद पर नेताओं की बयानबाजी ने आग में घी डालने का काम किया। 15 फरवरी को कर्नाटक हाईकोर्ट के फैसले ने भी मुस्लिम समुदाय को निराश किया। हाईकोर्ट ने अपने फैसले में हिजाब को इस्लाम धर्म में अनिवार्य नहीं बताया और हिजाब पहनने की मांग करने वाली याचिकाओं को खारिज कर दिया, जिसके बाद आज कर्नाटक में मुस्लिम संगठनों ने बंद का आह्वान किया है। मुस्लिम नेता सगीर अहमद ने बताया है कि आज मुस्लिम समुदाय की मौलवियों के साथ बैठक होने जा रही है। सगीर अहमद की माने तो इस बैठक में छात्राओं का मार्गदर्शन किया जाएगा और सभी से हिजाब पर सियासत बंद करने की अपील की जाएगी। साथ ही उन्होंने कहा कि बंद के लिए किसी से कोई जोर जबरदस्ती नहीं करनी है। कर्नाटक में स्वैच्छिक बंद है। अल्पसंख्यक समुदाय के राजनीतिक नेताओं ने मंगलवार को भी हिजाब पर चर्चा के लिए बैठक की थी। बैठक अमीर शरीयत के आवास पर हुई। बैठक में अदालत के फैसले के बाद छात्राओं की तरफ से आए बयान पर मौलवियों ने आपत्ति जताई है और कहा है कि छात्राओं का रवैया ठीक नहीं है, उन्हें मार्गदर्शन की जरूरत है। इस पूरे मामले पर मुस्लिम बुद्धिजीवी वर्ग संयम और समझदारी से कदम उठा रहा है। साथ ही राजनेताओं से भी इस पर सियासत न करने की अपील की है। लेकिन हिजाब पर सियासत का घमासान शांत होने का नाम नहीं ले रहा है। कर्नाटक हाईकोर्ट के फैसले का स्वागत करते हुए बीजेपी नेता और राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी ने कहा कि छात्राओं को हिजाब पहनने के बजाय संस्थान के नियमों का पालन करना चाहिए। तो वहीं बीजेपी के वरिष्ठ नेता और Udupi government pre university college development committee के उपाध्यक्ष यशपाल सुवर्णा ने कॉलेज परिसर में हिजाब पहनने की मांग को लेकर कर्नाटक हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाने वाली छात्राओं को देशद्रोही बताया है। बीजेपी नेता हिजाब विवाद पर जिस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं वो काफी गैर जिम्मेदाराना है। हिजाब विवाद पर हाईकोर्ट के फैसले के बाद मुस्लिम बुद्धिजीवी और सुधारकों ने कहा है कि अब इसे लेकर हो रही सियासत बंद कर देनी चाहिए। छात्राओं और स्कूल कॉलेज को मोहरा नहीं बनाया जाना चाहिए। फिलहाल ये मामला सुप्रीम कोर्ट में है, जहां होली के बाद इस पर सुनवाई हो सकती है। हिजाब पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई शुरू होनी है, लेकिन बीजेपी नेता खुद ही फैसला सुनाने में लग गए हैं। बीजेपी सरकार के फैसले के खिलाफ बोलना क्या देशद्रोह हो जाता है? वैसे मुश्किल में बीजेपी भी फंसती हुई नजर आ रही है। कर्नाटक में तो हिजाब के समर्थन में विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। बिहार में भी बीजेपी के खिलाफ विपक्ष मजबूत होता नजर आ रहा है। आखिर कैसे, देखते हैं ये खास रिपोर्ट। बिहार में लोकतांत्रिक जनता दल का राष्ट्रीय जनता दल में विलय तय हो गया है।
एलजेडी के अध्यक्ष शरद यादव ने साफ कर दिया कि 20 मार्च को उनकी पार्टी का विलय आरजेडी में कर दिया जाएगा। शरद यादव ने कहा कि बीजेपी के खिलाफ विपक्ष की मजबूती के लिए वो ये कदम उठा रहे हैं, जिससे जनता परिवार मजबूत होगा। शरद ने कहा, लोकतांत्रिक जनता पार्टी का विलय जनता परिवार को साथ लाने की मेरी कोशिश का नतीजा है। आज देश के राजनीतिक हालात को देखते हुए ऐसा करना जरूरी हो गया है। देश में बीजेपी सरकार पूरी तरह फेल हो चुकी है और जनता मजबूत विपक्ष की तलाश में है। विपक्ष की मजबूती के लिए जरूरी है कि बीजेपी के खिलाफ महागठबंधन तैयार हो। जनता परिवार को एक साथ आने की बात कहते हुए शरद यादव ने कहा कि एक समय था जब वर्ष उन्नीस सौ नवासी में अकेले जनता दल के पास लोकसभा में एक सीटें थी। जनता दल की सरकार ने मंडल कमीशन की सिफारिशों को लागू किया, जिसके बाद देश में वंचित वर्गों की सामाजिक और आर्थिक स्थिति में काफी उत्थान देखने को मिला है। इसलिए अब एक बार फिर जनता परिवार को मजबूत करने का वक्त है। बिहार में मधेपुरा सहित कई जिलों में शरद यादव का प्रभाव माना जाता है। इसके साथ ही उन्हें राजनीतिक रणनीति बनाने में भी माहिर माना जाता है। ऐसे में शरद यादव के आरजेडी में आने का फायदा पार्टी को मिलना तय माना जा रहा है। और बुलेटिन के आखिर में बात अल्पसंख्यकों पर योगी सरकार के निशाने की। उत्तर प्रदेश में विधानसभा चुनावों में बीजेपी को जीत मिली। चुनावों में बेरोजगारी, महँगाई, स्वास्थ्य, शिक्षा, आवारा पशु जैसे बहुत सारे मुद्दे थे, लेकिन बीजेपी हिंदुत्व के मुद्दे पर बाजी मार ले गई, जिसे बीजेपी ने पूरे चुनाव प्रचार के दौरान खूब भुनाया। चुनाव में जीत के बाद बीजेपी अपने हिंदुत्ववादी एजेंडे को और धार देने लगी है। अब उसके निशाने पर कॉलेज के छात्र हैं, जिनके कदमों पर सरकार की नजर रहेगी और छात्रों पर कॉलेज से निकाले जाने की तलवार हमेशा लटकती रहेगी। योगी सरकार ने छात्रों के लिए नया फरमान जारी किया है, जिस पर सवाल उठने लगे हैं। यूपी की राजनीति में पिछले पांच साल सिर्फ एक ही नारा गूंजता रहा और वो था, यूपी में रहना है तो योगी योगी कहना है। इस नारे में बीजेपी की तानाशाही मानसिकता साफ जाहिर हो गई। हिंदुत्व का राग अलाप कर बीजेपी एक बार फिर सत्ता में आ चुकी है, तो इस बार पार्टी नए हथकंडे अपनाने में जुट गई है। एक खास समुदाय को टारगेट करते हुए योगी सरकार ने एक नया फरमान जारी किया है और ये फरमान जारी किया गया है छात्रों के लिए। दरअसल ये मामला है उत्तर प्रदेश के ग्रेटर नोएडा स्थित टाइम्स समूह के स्वामित्व वाले बेनेट विश्वविद्यालय का, जहां छात्रों और उनके अभिभावकों से एक शपथ पत्र पर हस्ताक्षर करने को कहा है, जिसमें उनसे विश्वविद्यालय कैंपस के भीतर या बाहर किसी भी प्रकार की देश विरोधी या असामाजिक गतिविधि में शामिल होने, उसे समर्थन करने या उसका प्रचार न करने के लिए कहा गया है। विश्वविद्यालय ने कहा है कि ये कदम उत्तर प्रदेश सरकार से मिले निर्देशों के तहत उठाया गया है। इन गतिविधियों को पांच बिंदुओं में परिभाषित किया गया है। किसी भी मुद्दे पर किसी भी ऐसी गैर कानूनी गतिविधि का हिस्सा बनना जिससे राज्य या अन्य लोगों के खिलाफ हिंसा भड़क जाए। भारत के किसी भी क्षेत्रीय हिस्से को लेकर कोई भी गैरकानूनी विचार या कार्य जो राष्ट्र के हितों के खिलाफ हो। ऐसी कोई भी गतिविधि जो भारत की सुरक्षा समेत इसकी एकता, अखंडता या संप्रभुता के खिलाफ जाती हो। कोई भी ऐसी गैरकानूनी गतिविधि जिसका उद्देश्य या वह ऐसी योजना का हिस्सा हो जिसका उद्देश्य बलपूर्वक सरकार को उखाड़ फेंकना है।
आंतरिक शांति पैदा करना या सार्वजनिक सेवाओं को बाधित करना है और क्षेत्रीय समूहों या जातियों या समुदायों के बीच शांति, सुरक्षा, सार्वजनिक व्यवस्था, सद्भाव को नुकसान पहुंचाना है। किसी भी गैरकानूनी बैठक या प्रदर्शन में शामिल होना। इसमें चेतावनी भी दी गई है कि इसके कई परिणाम हो सकते हैं, जिनमें कॉलेज से तत्काल निष्कासित किया जाना भी शामिल है। अब योगी सरकार ने अपने इस फरमान के जरिए विशेष समुदाय को अपने निशाने पर लिया है, यानी यूपी में पढ़ना है तो योगी सरकार के मुताबिक ही रहना होगा। तो आज इस बुलेटिन में बस इतना ही। देखते रहिए db live. नमस्कार।